Avoiding bias of generalization. Generalization क्या होती है? जब हम किसी एक सैंपल पे बेस करके जहाँ से वो सैंपल लिया है उसके इर्द गिर्द के तमाम लोगों पे वही नज़रिया कायम कर लेते हैं जो हमने किसी एक सैंपल के हिसाब से किया। कोई ग्रुप हमने किया ना स्टडी, ज़ाहिर है एक करोड़ की आबादी को तो आप नहीं करते और ना वो अवेलेबल होती है ना आप कर सकते हैं, सिवाय इसके कि नेशनल लेवल जिसे सेंसस कहते हैं, शुमारियाती जायज़ा आबादी का, कितने लोग हैं, कितने मर्द हैं, कितने बीमार हैं, कितने किस उम्र के हैं, कौन नौकरी करते हैं, उनकी इनकम क्या है, वो कहाँ रहते हैं, ये पाकिस्तान स्टैटिस्टिकल ब्यूरो या अमेरिकन स्टैटिस्टिकल ब्यूरो हर मुल्क में वो करते हैं, तो इसको सेंसस कहते हैं। लेकिन उससे हटके आपको हमेशा सैंपल ही लेना होता है पॉपुलेशन में से। कोशिश होती है कि आप उस देग में से पॉपुलेशन की जो दाने उठाएं वो बाकी देग की तरह के हों। तो इसको ऐसे समझें कि अगर एक बिरयानी की देग है और उसमें से आपने येलो वाइट चावल उठाने हैं तो आप एक चमचा लेंगे, वो मिले जुले होंगे, तो बाकी देग में उसी तरह मिले जुले होंगे। लेकिन अगर आप बोटी उठा लेंगे तो वो चावलों से फ़र्क होगी। इसका मतलब है कि पॉपुलेशन की देग में बहुत कुछ होता है, कोई मसाला भी होगा, कोई बोटी भी होगी, कोई चावल भी होंगे। तो ये आपको बायस हो सकता है कि जब आपने जिनको आपने स्टडी किया है वो आपको अवेलेबल थे, इजी थे, स्टूडेंट थे, पेशेंट थे, किसी एक जगह मिल गए, तो आपने उनको पूरी जगह से इकट्ठा नहीं किया, जो उनसे नतीजा आया आपने कहा सभी ऐसे। ये जनरलाइजेशन का एक मसला है, इसको अवॉइड करना होता है। किसी सोसाइटी के अंदर भी आप कर रहे हो ना, एक इदारे के अंदर भी कर रहे हो, तब भी करना होता है। तमाम स्टूडेंट एक ही डिपार्टमेंट में एक जैसे नहीं होते, एक ही फैमिली के तमाम बहन भाई एक जैसे नहीं होते, एक ही माँ बाप के चार पाँच या दस बच्चे एक जैसे नहीं होते। ये स्टडी हुई भी है कि कौन सी चीज़ें बहनों भाइयों, बहनों बहनों भाइयों भाइयों, ट्विंस, इनमें कॉमन होती हैं, कौन सी कज़न्स में कॉमन होती हैं, कौन सी दादा पोते में कॉमन हो सकती हैं, लेकिन फिर भी हर शख्स एक इंडिविजुअल डिफरेंस रख सकता है। तो जब आप ग्रुप ले लेंगे, बरादरी का ग्रुप ले लेंगे, पाकिस्तान का ग्रुप ले लेंगे, वो पाकिस्तान के ग्रुप को चाइना के ग्रुप से कंपेयर करेंगे कि बीस लोग यहाँ के थे या दो हज़ार यहाँ के थे, दो हज़ार वहाँ के थे, वो दो हज़ार बाकी के दो करोड़ से बिल्कुल मिलते जुलते हैं या नहीं हैं। इस टॉपिक को हम आगे भी दोबारा उठाएंगे। ये बहुत एक इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम भी है और एक सोच के लिए भी मवाद फ्राहम करता है। अब क्रॉस कल्चरल कंपैरिजन में ये चीज़ और अहम हो जाती है, जब घरों और फैमिलीज़ और बरादरी और मोहल्ले में ही सब लोग एक जैसे नहीं हैं तो तमाम कल्चर में सारे मुल्क के लोग एक जैसे नहीं होते। ये बात मैं बार बार क्रॉस कल्चर में इसलिए दोहराती रहती हूँ कि इसकी वजह से जब कोई यंग रिसर्चर।
इसको पढ़ता है तो वो ये कहता है हाँ ठीक है, जापानीज़ और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स में ये फ़र्क है। हो सकता है कुछ जापानीज़ आपकी तरह के हों, तो आपने जो उठाए उनसे ही नतीजा निकल रहा है। तो ये बात याद रख के कि हमने जनरलाइजेशन का जो बायस है, उसका जो एक तास्सुब होता है या एक तासुर कायम हो जाता है, उसको जहन में रख के और उसको बचना कैसे है उससे। अब ये भी होता है कि किसी ग्रुप की कोई आउटस्टैंडिंग एग्जांपल होती है। आउटस्टैंडिंग से मुराद है जो बड़ी नुमायाँ होती है। अब अगर मोटिवेशनल स्पीकर्स में एक आदमी जो है वो बड़ा ही, उसकी किसी वजह से उसकी कोई कंट्रोवर्सी हो गई है, तो लोग जनरली कहेंगे मोटिवेशनल स्पीकर्स तो होते हैं ऐसे, या प्रोफेसर तो होते ऐसे, या आर्टिस्ट तो होते ऐसे, या तमाम लोग भेरा के रहने वाले जो है ना वो बड़े कंजर्वेटिव होते। मैं किसी भी शहर की मिसाल हो सकती है कि लाहौर में अक्सर लोग दूसरों की परवाह नहीं करते, या कराची में लोग तेज़ गाड़ी चलाते। तो हम कंपैरिजन करते हुए जो चार लोग हमने देखे हैं या जो टीवी पे आता है या जिसकी स्टोरी सोशल मीडिया पे आ गई है, हम उस पर चल पड़ते हैं। बहुत बड़ी इसकी एग्जांपल आजकल ये है कि किसी स्कूल में कोई सच्चा कच्चा पक्का झूठा, जिसकी पता भी नहीं है हकीकत क्या है, कोई वीडियो वायरल हो जाती है। अब उसको लेके आप कह रहे हैं क्या हो रहा है मुआशरे में, लड़कियां क्या कर रही हैं, नशा कैसे फैल रहा है, हमें तो स्टोरी ही नहीं पता। तो आप जो आउटस्टैंडिंग हो जाती है ना चीज़, नुमाया हो जाती है, उसको लेके आप बाकियों के बारे में नज़रिया कायम कर लेते हैं। ये आम लोग तो करते ही हैं, लेकिन साइंसदानों को इसके ऊपर बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है। उसकी वजह से होता यह है कि हम इनएक्यूरेट यानी गलत नज़रिया और जनरलाइजेशन पैदा वो कर लेते हैं अपने अंदर और उस पर सोचना शुरू कर देते हैं कि ऐसा ही होता है। इससे बचने के लिए क्या करना होता है? ये जो तस्वीर में खातून आपको नज़र आ रही हैं, ये अमेरिकन ये है International Association of Positive Psychology की ऑफिस होल्डर हैं, और हम मैं पाकिस्तान साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के एक ऑफिस होल्डर हूँ। तो हम एक सीरियस डिस्कशन कर रहे हैं कि ये जो दो कल्चर्स का बायस हो जाता है वो तो ज़िंदगी में भी होता है। मैं उन्हें देख के सोचती हूँ ये खातून घर में नहीं इतना खाना वाना पकाती होंगी, और वो मुझे देख के सोचती हूँ कि ये पाकिस्तानी खातून है, पता नहीं इनकी ज़िंदगी मेरे से किस तरह मुख्तलिफ है। ये हम ज़िंदगी में भी करते रहते हैं। तो देखना ये है कि साइज़ क्या था, कहाँ से सैंपल लिया था, कितना बड़ा लिया था, जो मेथड चूज़ किया था क्या वो कल्चरल सेटिंग्स में अप्रोप्रिएट था।
क्या जो आपने मेजर यूज़ किए थे, स्केल यूज़ किए थे, क्या वो प्रॉपरली ट्रांसलेट हुए थे? फिर क्या डेटा जो है वो आपको कायल कर रहा है, वो कन्विंसिंग है, नज़र आ रहा है कि एहतियात से किया गया था? और जो स्टडी का नतीजा निकला है, क्या कोई ऐसी चीज़ें हैं जिनका असर इस पे हुआ हो जिसको रिसर्चर ने देखा नहीं? जब आप इस लेंस और इस एहतियात से करते हैं ना, जिस तरह के फूड वाले आके फूड को टेस्ट करते हैं, रिसर्च को गहरी नज़र से, बहुत बारीक बीनी से देख के फिर आप कह सकते हैं कि इसमें तो ये प्रॉब्लम था, इसमें जो नतीजा आया है मैं उस नतीजे को थोड़ा किसी को हर जगह कहूँगी नहीं कि ये तो ऐसे है, जनरलाइज नहीं करूँगी, मैं इसके बारे में मज़ीद पढ़ूँगी और इसको मज़ीद ऑब्जर्व करूँगी या इस पर ख़ुद रिसर्च करूँगी। तो अब यूएस में बड़े बड़े ग्रुप्स हैं, एथनिक, नेशनल, माइनॉरिटी, जिसमें वाइट भी हैं, ब्लैक भी हैं, हिस्पैनिक भी हैं, लैटिनोज भी हैं, एशियन भी हैं और बहुत से रिलीजियस ग्रुप्स के, हर दीन के लोग हैं वहाँ। अब ये ग्रुप अपने अंदर भी एक जैसे नहीं है, तो कुछ एजुकेटेड है, कुछ नहीं है, कुछ शहरों में रहते हैं, कुछ गांव में रहते हैं, कुछ अमीर हैं, कुछ गरीब हैं। रिसर्च में जब आप किसी एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप से करें तो उस ग्रुप के अंदर जो अपनी वैरायटी है वो उसको हमने आ, देखते हुए हमें एडिशनल इंफॉर्मेशन ले लेनी चाहिए, हमें उसके बारे में मज़ीद पूछ लेना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमने पाकिस्तानी फ़ीमेल स्टूडेंट लिया है तो पाकिस्तानी फ़ीमेल स्टूडेंट के अंदर कोई चीज़ तो नहीं जो हम भूल गए हों, मसलन क्लास का फ़र्क, फैमिली का फ़र्क, उर्दू मीडियम इंग्लिश मीडियम का फ़र्क। तो अगर ये चीज़ें नहीं देखेंगे तो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का जो कल्चरल कंपैरिजन हो जाएगा, आपने सारे लम्स के बच्चे ले लिए हैं, आपने सारे ही बड़ी high prestigious and very competent private university या सरकारी के ले लिए हैं, तो आपने सरकारी प्राइवेट का नहीं देखा और प्राइवेट प्राइवेट की रैंकिंग नहीं देखी, तो उसको जब कोई दूसरा कल्चर कंपेयर करेगा हमारे से तो हमारी पिक्चर जो है वो पूरी सही नहीं होगी। फिर किसी कल्चर में कुछ लोगों को अपने कल्चर से वो फ़र्क होते हैं। अगर मैंने एक यंग बच्ची को ये कहते सुना कि जो पाकिस्तानी लाहौरी आंटियों का कल्चर है ना, जैसे वो कपड़े पहनती हैं, जैसे वो बातें करती हैं, मैं उनमें फिट नहीं होती। इसका मतलब है इस जुमले से, और ये मैंने अक्सर सुना है कि हम तो अपने ही कल्चर में अपने ही जैसे लोगों से जो कलमा गो हैं, लाहौर में रहते हैं, हमारे आसपास रहते हैं, हमारी तरह के खाने खाते हैं लाहौर, उनसे ही हम फ़र्क हैं, तो हम तो आपस में ही फिट नहीं हो रहे।
तो सोशल ग्रुप के अंदर जो इंडिविजुअल होते हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, उनके लाइफस्टाइल मुख्तलिफ होती हैं, उनकी राय मुख्तलिफ होती है और उनकी पर्सनैलिटीज़ मुख्तलिफ होती हैं। तो तस्वीरों में आपको नज़र आ रहा होगा कि औरतों का एक कल्चर जहाँ वो मिल रही हैं, औरतों का एक कल्चर जहाँ पे वो खुशी का कोई मौका बना रही हैं डांस करके, और एक फैमिली का कल्चर जिसमें एक फुफ्फी और भतीजा एक ही जैसी ऐनक पहन के और स्माइल कर रहे हैं। और ये लाइफस्टाइल जो है फैमिली के अंदर भी फ़र्क होता है और कल्चर्स में भी होता है।